नमस्कार, मैं श्रुति अंगद और आप सभी का स्वागत है आज के एपिसोड में। ताजमहल का ये हिस्सा साल में खुलता है सिर्फ तीन दिन। जानिए इस जगह से जुड़े कुछ और रोचक तथ्यों के बारे में। हर कोई चाहता है कि वह अपने जीवन में एक बार ताजमहल जरूर देखे। जैसा कि आप जानते हैं, इस महल को शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज के लिए बनवाया था। प्यार के प्रतीक के रूप में देखे जाने वाले ताजमहल की गिनती दुनिया के सात अजूबों में की जाती है और सिर्फ भारत के लोग ही नहीं, इस खूबसूरत जगह को देखने के लिए दुनिया भर से पर्यटक यहाँ आते हैं। वैसे ताजमहल के बारे में काफ़ी हद तक लोगों को जानकारी होगी ही, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी मज़ेदार जानकारी देने वाले हैं जिसको देखने के बाद यकीनन आपको बेहद मज़ा आने वाला है। ताजमहल से जुड़ी अनसुनी बातों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे। ताजमहल एक और उसके रंग अनेक। ताजमहल पूरे दिन अपना रंग बदलता है। एक बात जो आपको बेहद अजीब लगेगा, लेकिन ये सच है कि ताजमहल एक दिन में तीन बार रंग बदलता है। रंग में बदलाव रोशनी और समय के आधार पर देखने को मिलता है। ताजमहल सुबह के वक्त गुलाबी और शाम के समय दूधिया सफेद और चांदनी में सुनहरा दिखाई देता है। अगर आप एक से ज्यादा बार अलग-अलग समय पर ताजमहल देखने गए हैं तो आपने इस बात पर गौर जरूर किया होगा कि ताजमहल का रंग दिन के समय कुछ और और रात के समय कुछ और ही होता है। अगर आपने ये चीज गौर नहीं की है तो इस बार जरूर करें। आप सभी ने सुना होगा कि शाहजहां ने ताजमहल के बनते ही अपनी क्रूरता का प्रतीक देते हुए ताजमहल बनाने वाले सभी मजदूरों का हाथ कटवा दिया था, लेकिन यह सत्य नहीं है। ताजमहल से जुड़ा फैक्ट जो सबसे ज्यादा लोगों द्वारा एक दूसरे को बताया जाता है कि शाहजहां ने मजदूरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि इस जैसा स्मारक फिर से ना बन सके। इस बात में कितनी सच्चाई है, इस बात के साक्ष्य अभी तक नहीं मिले हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि श्रमिकों को न केवल अच्छी तनख्वाह दी जाती थी, बल्कि ताजमहल के निर्माण के लिए आवश्यक उनके कौशल के लिए भी उनका सम्मान किया जाता था। ताजमहल भारत का सबसे खूबसूरत और कीमती धरोहर माना जाता है। इसके निर्माण के लिए विदेशों से मंगवाए गए थे पत्थर। जराई के काम के लिए कीमती और अर्ध कीमती पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था, जो कि लगभग 28 विभिन्न प्रकार के थे। ये पत्थर श्रीलंका, तिब्बत, चीन और यहाँ तक कि भारत के कई स्थानों से मंगवाए गए थे। दीवारों में उकेरी गई सुलेख में कुरान के छंद शामिल है, जिनमें स्वर्ग की बातें लिखी गई है। ताजमहल में बनी कब्रों से जुड़ी कई कहानियां सुनाई देती है। ताजमहल के केंद्र में शाहजहां और मुमताज महल दोनों की कब्रें शामिल है। ये कब्रें खाली स्मारक मकबरे हैं और दोनों को नीचे एक कक्ष में अचिन्हित कब्रों में दफनाया गया है, क्योंकि इस्लाम में कब्रों की सजावट मना होती है।
ताजमहल उत्तर प्रदेश के आगरा में नहीं बल्कि मध्य प्रदेश में होता। सुनने में आपको ये अजीब लगे, लेकिन ताजमहल आगरा में नहीं बनाया जाना था। इससे पहले बुरहानपुर मध्य प्रदेश में बनाना था, जहां मुमताज के प्रसव के दौरान मृत्यु हो गई थी। लेकिन दुर्भाग्य से बुरहानपुर में पर्याप्त संगमरमर की आपूर्ति नहीं हो पाई और इसलिए आखिर में आगरा में ताजमहल बनाने का निर्णय लिया गया। ताजमहल के निर्माण में एक हज़ार हाथियों का इस्तेमाल किया गया था। ताजमहल के निर्माण के लिए आवश्यक सामग्री को एक हज़ार से अधिक हाथियों की मदद से ले जाया गया था। यह मुख्य रूप से सफेद संगमरमर और लाल बलुआ पत्थर था, जिसे परिवहन की आवश्यकता थी और इसे पूरे भारत और मध्य पूर्व से प्राप्त किया गया था। लाल बलुआ पत्थर फारसी वास्तुकला में आम है और दिल्ली में लाल किला, जामा मस्जिद जैसी अन्य मुगल संरचनाओं में भी इन पत्थरों को देखा जा सकता है, जबकि सफेद संगमरमर का उपयोग परमात्मा के प्रतिनिधित्व के रूप में किया जाता है। अन्य पत्नियों और पसंदीदा नौकरों को ताजमहल के बाहर दफनाया। हालांकि जब ताज के बारे में बात की जाती है तो शाहजहां और मुमताज महल के बीच प्रेम कहानी पर भी ध्यान केंद्रित किया जाता है। आपको बता दें, ताज के बाहर कई मकबरे हैं, लेकिन उसी परिसर में जहां शाहजहां की अन्य पत्नियों और पसंदीदा नौकरों को दफनाया गया था। कुतुब मीनार से भी ऊंचा है ताजमहल। अगर आप ये सोचते हैं कि कुतुब मीनार को ताजमहल से ऊंचा माना जाता है तो आप गलत हैं, क्योंकि ताजमहल पाँच फीट के अंतर के साथ कुतुब मीनार से भी लंबा है। आपको सबसे रोचक फैक्ट कौन सा लगा, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर यह वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। अगर यह वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।